लोगों की हड़ियां हमेशा से तूटती भी आ रही हैं और वहां पे भी रॉड्स, प्लेट एंड स्क्रूज डलते भी आ रहे हैं उसी तरह का एक सुरू हमारी डेंटिस्ट्री में भी इस्तमाल होता है जिसको हम लोग डेंटल इंप्लांट कहते हैं यह डेंटल इंप्लांट टाइटेनियम का बना होता है और जब हम लोग इसको बोन के अंदर लगाते हैं तो यह हड़ि के साथ एक प्रॉपर अटाच्मेंट फॉर्म कर देता है जिस तरह जब भी कोई एक हड़ी तूटे तो 8 से 12 वीक्स के अंदर वो बोन प्रॉपर जुड़ती है इसी तरह का डेंटल इंप्लांट भी 8 से 12 वीक्स के अंदर प्रॉपर बोन के साथ हील होके उसके साथ अटाच हो जाता है इंप्लांट को जो सबसे बड़ा यूसर वो है एक सिंगल दांट का डिप्लेश्मेंट के लिए जहां पर एक दांटमिस्इख हुआ वहाँ पर हम लोग इंप्लांट लगा के एक सिंगल मिसिंग दांट को रिप्लेस कर सकते हैं एक dental implant कितना successful होगा ये depend करता है पेशिंट की अपनी health के उपर जाते दर cases में around 93% से लेके 98% तक के एक implant का 5 year survival rate होता है and then 10 से लेके 15 years तक ये around 70% तक के survive कर सकता है I hope ये वीडियो आप लोगों को useful लगी हो, मैं हूं डॉक्टर लियर राशित, thank you